So, what's up guys, आज किस वीडियो में बात करने वाले वीडियो के आई बटन का खुपिया सेटिंग्स के बारे में जो कि काफी ज़्यदा इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो को अभी सिकर जे लाइक और वीडियो से लिडियो देखना पसंद करते हो तो इस चैन को सब्सक्राइब जरू करने और साथ में नोटिपिकेशन को आल पेज सेलेक्ट जरू करना ताकि हमारा वीडियो को नोटिपिकेशन आप से मिस न हो पाई So, चलिए आज किस वीडियो को सुरू करते हैं So, सबसे पहले आपको अपना वर्टसप को ओपिन करना है ओपिन करने के बाद यहाँ पे आपको यह खुपिया सेटिंग जिसके साथ आप यूज करना चाहते हो सिंपल से आपको उनके प्रफाइल पे टैप करना है इस तरह से टैप करने के बाद यहाँ पे आपको i button so हो जाएगा और इस i button में वहाँ खुपिया setting छुपा हुआ है तो आएज जान लेते हैं वहाँ कौन सी खुपिया setting है so guys आपको क्या करना है आपको i button पे टैप करना है टैप करने के बाद आपको नीचे में displaying message बाले option दिख जाएगा इस पे आपको टैप करना है टैप करने के बाद यहाँ पे आप पढ़ सकते हो messages timer सब सब पहले मैं यहाँ पे एक time को select कर लेता हूँ जैसा कि मैं यहाँ 24 hours मैंने यहाँ पे select कर लिया हूँ फिर बाद में आपको क्या करना है आपको यहाँ से back हो जाना है और इसके आगे मैं आपको life proof में दिखा देता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हूँ इनके profile पे timer वाले option 100 हो चुका है इस पे मैं टैप करता हूँ यहाँ पे मैं कोई भी message कर देता हूँ इस टैप का और यह message 24 hours के बास automatic ही delete हो जाएगा वह भी parametrically delete होगा तो यह खुपया setting आपको कैसा लगा मुझे comment में बताना और वीडियो अच्छा लगाती है वीडियो का लाइक करना चैनल पहले बारे तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में